हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Vidyarthify पर। आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ हैं और आपकी तैयारी अच्छी चल रही है। तो आज के इस सेशन में दोस्तों हम डिस्कस करेंगे पिछले महीने के current affairs से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट MCQ's। ये सेशन आपके दो तरीके से काम आएगी। पहली तो ये कि अगर आप रेगुलर current affairs पढ़ रहे हैं तो ये सेशन से आप अपने आप को टेस्ट कर सकते हो कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं और रिकॉल भी कर सकते हो। और दूसरी ये कि अगर आप current affairs रेगुलरली नहीं पढ़ते हो तो ये सेशन आपको पिछले महीने के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के बारे में इंफॉर्मेशन देने का काम करेगी। तो चलिए अब क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 में किस राज्य ने पदक तालिका में प्रथम स्थान हासिल किया? तो देखिए यहाँ पे प्रथम स्थान यहाँ पे महाराष्ट्र ने हासिल किया और दूसरे पे थे यहाँ पे तमिलनाडु और तीसरे नंबर पे हरियाणा। ठीक है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे महाराष्ट्र हो जाएगा। तो टोटल पदक की जो काउंट है वो एक सौ अट्ठावन पदक यहाँ पे इन्होंने पाया और तमिलनाडु ने कितना पाया? तो अट्ठानवे पदक और हरियाणा ने एक सौ तीन। पर यहाँ पे गोल्ड जो है, गोल्ड की बात करें यानी स्वर्ण पदक जो है वो सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र ने सत्तावन और तमिलनाडु ने अड़तीस और उसके बाद में पैंतीस पदक जो है ये हरियाणा ने हासिल किया। तो इस कारण से यहाँ पे ये पहला, तमिलनाडु दूसरा और हरियाणा तीसरे स्थान पर रहा। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 कहाँ पे आयोजित किया गया था दोस्तों? तो ये था चेन्नई में। ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी किस राज्य में स्थित है? तो ये है उत्तर प्रदेश में, अलीगढ़ में स्थित है ये। ठीक है, और रिसेंटली ये न्यूज़ में भी रहा अपने माइनॉरिटी स्टेटस को लेकर, तो इस कारण ये क्वेश्चन यहाँ पे है आपके लिए। और अगर इसके अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से जुड़े कुछ अगर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात करें तो 1875 में यानी कि 1875 में इसकी स्थापना होती है सर सैयद अहमद खान द्वारा। ठीक है, सर सैयद अहमद खान द्वारा, अहमद खान। ठीक है, उस समय जब ये स्थापना हुई थी तब उसका नाम क्या था? तो देखिए Mohammedan Anglo Oriental College, Aligarh Muslim का जो प्रस्तुत नाम है ये 1921 से चेंज हुआ है, पर इसके पहले जो नाम था वो क्या था? मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज। ठीक है, ओरिएंटल कॉलेज। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अमेरिका ने किस देश को 31 एम क्यू नाइन बी सशस्त्र ड्रोन की बिक्री को मंजूरी दे दी? तो देखिए ये जो बिक्री थी ये भारत को इन्होंने मंजूरी दे दी है। भारत ने ये डील किया था लगभग चार बिलियन डॉलर में। ठीक है, और ये ड्रोन जो है ये बेसिकली यूएवी है यानी कि अनमैन्ड एयर व्हीकल, और ये काफ़ी मात्रा में बॉम्ब्स वगैरह जो है डिस्ट्रॉयर ये सब पूरा कैरी करता है, तो जिससे ये भारी तबाही मचा सकता है। ठीक है, तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। समान नागरिक संहिता विधेयक पास करने वाला पहला राज्य कौन बना?
तो देखिए ये था उत्तराखंड, यहीं पे पहला जो यूसीसी बिल है यहाँ पे ड्राफ्ट किया गया है। तो बेसिकली यहाँ पे पाँच मेंबर की एक बेंच बनाई गई थी और उन्होंने जो अपनी रिपोर्ट है वो सीएम, उत्तराखंड के जो सीएम हैं पुष्कर सिंह धामी, उन्हें रिपोर्ट ये सबमिट की और उसके बाद में ये इन्होंने पारित भी कर दिया, इंप्लीमेंट भी कर दिया। ठीक है, तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। झारखंड का बारहवां मुख्यमंत्री कौन बना? तो देखिए इसके पहले हेमंत सोरेन थे और इस समय के प्रस्तुत जो अभी करंट है ट्वेल्थ चीफ मिनिस्टर वो हैं चंपाई सोरेन। यहाँ पे आपका ऑप्शन हो जाएगा चंपाई सोरेन। ठीक है, और झारखंड के गवर्नर कौन है? तो वो है सीपी राधाकृष्णन। ठीक है, सीपी राधाकृष्णन। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सत्रह फरवरी को भारतीय वायुसेना द्वारा वायु शक्ति 2024 अभ्यास किस राज्य में आयोजित किया गया? तो दोस्तों ये वायु शक्ति 2024 का जो अभ्यास है ये जैसलमेर में आयोजित किया गया था, जो कि राजस्थान में स्थित है। और कहाँ पे? तो ये पोखरन फायरिंग रेंज जो है वहाँ पे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। चाँद पर पहुँचने वाला पांचवा देश कौन बना? तो ये क्वेश्चन ऑलरेडी पिछले सेशन में भी थी, यानी कि जो 20 जनवरी से 31 जनवरी के बीच में जो करंट अफेयर थी उसमें भी थी। तो जापान जो है उसने ये कारनामा कर दिखाया, पांचवा देश बन चुका भारत के बाद में। और जाक्सा जो है ये इनकी एरोस्पेस कंपनी है, जैसे कि जैसे कि भारत का इसरो है वैसे ही जाक्सा जापान का है। और इसकी फुल फॉर्म क्या है? तो जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी। ठीक है, और जापान के प्रधानमंत्री कौन है? तो वो है फूमियो किशिडा। ठीक है, फूमियो किशिडा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्रथम विश्व उड़िया भाषा सम्मेलन का समापन उड़ीसा के किस शहर में हुआ? तो देखिए ये उड़ीसा के राजधानी यानी कि भुवनेश्वर में ये आयोजन हुआ था। और इसे इनॉग्रेट किसने किया था? तो वहां के सीएम यानी कि उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक ने, नवीन पटनायक ने। ठीक है, तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत में टेस्ट खेलने वाले सबसे उम्रदराज तेज गेंदबाज कौन बने? तो देखिए ये जेम्स एंडरसन जो कि इंग्लैंड के प्लेयर हैं, क्रिकेटर, ये बन चुके हैं सबसे उम्रदराज तेज गेंदबाज जो जिन्होंने भारत में टेस्ट मैच खेला है। और इसके पहले ये जो टाइटल था ये लाला अमरनाथ के पास था। ठीक है, ये हेल्ड करते थे पहले, पर इस समय जेम्स एंडरसन के हाथ में ये टाइटल है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। साधु मेहर निम्नलिखित में से किससे संबंधित थे? तो दोस्तों ये थे एक्टर यानी कि अभिनेता, और ओडिशा में नेशनल अवार्ड पाने वाले ये पहले अभिनेता थे। ठीक है, ओडिशा के नेशनल अवार्ड पाने वाले ये पहले अभिनेता थे।
तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में किसे भारत रत्न देने की घोषणा की गई और तिरपनवे? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन, यहाँ पे सभी को ये अनाउंस किया गया है, लेकिन यहाँ पे तिरपनवे की बात हुई है। तो देखिए पचासवें, पचासवां जो अनाउंसमेंट हुआ है वो लालकृष्ण आडवाणी को, ठीक है, और जो इक्यानवा हुआ है वो पीवी नरसिम्हा को, ठीक है, और यहाँ पे बावनवा जो है वो चौधरी चरण सिंह को, और एम एस स्वामीनाथन जो है उन्हें तिरपनवा अनाउंसमेंट ये हुआ है, ठीक है, फिफ्टी थर्ड, यानी आपका ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा एम एस स्वामीनाथन, ये आप याद रखिएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कौन सी भारतीय नौसेना पनडुब्बी को श्रीलंका के छिहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर श्रीलंका भेजा गया? तो देखिए ये थी आईएनएस करंज, इसे ही भेजा गया था। और अगर बात करें श्रीलंका के स्वतंत्रता दिवस के बारे में तो ये थी 4 फरवरी 1948 को, ठीक है। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वित्त वर्ष 2024 से 25 में उत्तर प्रदेश का बजट क्या है? तो देखिए दोस्तों ये हाल ही में उत्तर प्रदेश का बजट पेश किया गया था इसी महीने फरवरी में, और सुरेश कुमार खन्ना जो कि वहाँ के वित्त मंत्री हैं उन्होंने ये पेश किया था। तो कौन थे वित्त मंत्री वहाँ के? तो सुरेश कुमार खन्ना, ठीक है, इन्होंने ये बजट पेश किया है। और ये अमाउंट जो है ये सात लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए का है, ठीक है, यानी कि 2024 से 25 का। और इसके पहले का जो अमाउंट था वो था छह लाख नब्बे हजार करोड़, ठीक है, ये 2023 से 24 का था, 23 से 24 का, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्राइम ग्राइम एंड गम्पशन किसके द्वारा लिखी गई है? तो दोस्तों ये है ओपी सिंह द्वारा लिखी गई है, ये याद रखिएगा। बुक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वन लाइनर में डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं कभी-कभी। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ग्रैमी अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो दोस्तों ये दिया जाता है संगीत के क्षेत्र में। ये अवार्ड कुछ इस तरीके से दिखता है, ये देखिए यहाँ पे। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उनहत्तरवें ग्रैमी अवार्ड में किसे album of the year Midnights के लिए अवार्ड मिला है? तो सबसे पहले अगर बात करें ग्रैमी अवार्ड की, तो इस बार का जो ग्रैमी अवार्ड था वो उनहत्तरवां संस्करण था, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। और एल्बम ऑफ द ईयर ये कैटेगरी है, ठीक है, इस कैटेगरी में ये मिडनाइट नाम के जो एल्बम है इसे ये अवार्ड मिला है, जिसे गाया है टेलर स्विफ्ट ने, ठीक है, ये इनकी एल्बम है। तो ये जो अवार्ड मिला है इस कैटेगरी में टेलर स्विफ्ट को मिला है, ठीक है। सबसे पहले पॉइंट तो ये हो गई। और अगर ऑप्शंस की तरफ चलें तो माइली साइरस, इन्हें रिकॉर्ड ऑफ द ईयर ठीक है, रिकॉर्ड ऑफ द ईयर इस कैटेगरी में फ्लावर, फ्लावर नाम के जो सॉन्ग है उसे ये अवार्ड मिला है, ठीक है। और कैरोल जी, कैरोल जी जो हैं इन्हें पहली महिला बेस्ट म्यूजिका, बेस्ट म्यूजिका अर्बेना इस कैटेगरी में इन्हें भी एक अवार्ड मिला है, ठीक है। और शॉन मेंडिस को तो भाई कोई अवार्ड नहीं मिला है। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वरुण कुमार किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों ये है वरुण कुमार, हाल ही में ये चर्चे में रहे क्योंकि इनके ऊपर पॉक्सो एक्ट लग चुका है। तो पॉक्सो एक्ट क्या है? तो पॉक्सो एक्ट के बारे में हम बात करेंगे। तो ये है prevention of children from sexual offences act, ठीक है। तो दोस्तों ये जो एक्ट है ये 2012 में लाया गया था और इनके ऊपर आरोप एक लड़की ने लगाया था, तो उस कारण से ये पॉक्सो एक्ट जो है इनके ऊपर लगाया गया। और ये जो खेल से संबंधित है वो हॉकी है, ठीक है, ये हॉकी से संबंधित है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में किस राज्य ने स्कूलों में भगवत गीता पढ़ाने का प्रस्ताव पारित किया? तो दोस्तों ये गुजरात में ये हुआ था, ठीक है। तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में अमित शाह ने किस पड़ोसी देश से 1643 किलोमीटर सीमा पर बाड़ लगाने की घोषणा की? तो देखिए बाड़ यानी कि यहाँ पे बॉर्डर को सुरक्षित करना हो गया, और ये जो अनाउंसमेंट थी ये म्यांमार को लेकर हुई थी, ठीक है। ये जो 1643 जो किलोमीटर की सीमा है उसके ऊपर बाड़ लगाने की ये बात यहाँ पे कही गई। और म्यांमार और भारत के बीच में एक नेचुरल बाउंड्री भी है, यानी कि जो रिवर है वो है तायाओ रिवर, ठीक है। ये नेचुरल बाउंड्री का काम करती है, ये भी याद रखिएगा आप। तो अगला क्वेश्चन देखिए, फाइड वर्ल्ड कप किस खेल से संबंधित है? तो यहाँ पे जो ये फाइड है, फाइड का यहाँ पे अर्थ जो होता है वो इंटरनेशनल, इंटरनेशनल चेस फेडरेशन होता है, ठीक है। तो ये जो है ये शतरंज से जुड़ा हुआ है। और अगर हम बात करें फाइड के प्रेसिडेंट के बारे में तो प्रेसिडेंट है आर्केडी वोरकोविच, ठीक है, आर्केडी द्वोरकोविच। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ग्राइंडाविक ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? तो दोस्तों ये स्थित है आइसलैंड में। हाल ही में ये न्यूज़ में भी रहा क्योंकि यहाँ पे एरप्शन, ठीक है, ज्वालामुखी यहाँ पे फटा है। और ये बात करें दिसंबर 2023 से और फरवरी 8 तक, यानी कि दिसंबर 2023 से लेके february 8 2024 तक, इसके बीच में ही इसमें तीन विस्फोट हो चुके हैं, तीन बार ये फट चुका है, ठीक है, तो इसीलिए ये न्यूज़ में रहा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। हाल ही में किस देश ने दक्षिण कोरिया के साथ आर्थिक सहयोग खत्म कर दिया? अगर बात हो रही है यहाँ पे दक्षिण कोरिया के साथ में और अगर यहाँ पे ऑप्शन है नॉर्थ कोरिया, तो इससे ज़्यादा बेहतर सूटेबल आंसर क्या हो सकता है? तो ये था नॉर्थ कोरिया। यहाँ पे इनके संसद में ये पारित किया गया था कि इनके साथ में आर्थिक सहयोग जो है खत्म किया जाएगा, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में स्विट्जरलैंड पर्यटन ने किसे एक पट्टिका देकर सम्मान दिया? तो देखिए, तो ये थे नीरज चोपड़ा, इन्हें ये सम्मान दिया गया है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सदा तंसिक एक संयुक्त सैन्य अभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ? तो ये इंडियन आर्मी और सऊदी अरब के बीच में हुआ, ये सऊदी अरेबिया, ठीक है। और ये लगभग 12 दिन का जॉइंट एक्सरसाइज था, 12 डेज का। और ये कहाँ पे हुआ था? तो ये जयपुर में हुआ था दोस्तों, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स को याद कर लीजिएगा। अब चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दोहरा शतक मारने वाले पहले श्रीलंकाई बल्लेबाज कौन बने? तो ये थे पथुम निसंका, ठीक है। ये अफगानिस्तान के खिलाफ इन्होंने मैच खेला और उसमें इन्होंने 200 प्लस रन मार दिए, ठीक है। तो यही है श्रीलंकाई बल्लेबाज पथुम निसंका, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश में बैप्स हिंदू मंदिर का उद्घाटन किया? तो देखिए ये जो बैप्स हिंदू मंदिर है ये बेसिकली स्वामी नारायण के सेक्ट को बिलोंग करता है, ये स्वामी नारायण सेक्ट, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये हो गई। और ये एक हिंदू मंदिर है, हाँ राइट। और ये कहाँ पे, किस देश में इसका उद्घाटन हुआ है? तो ये है यूएई, यानी कि संयुक्त अरब अमीरात। और अगर इस मंदिर की बात करें तो देखिए 27 एकड़ की जो लैंड है ये सारी की सारी जो है यूएई गवर्नमेंट द्वारा डोनेट की गई है, ठीक है। और अगर कहें यूएई में ये कहाँ पे है तो ये देखिए अबू धाबी में, ठीक है। और इसकी जो नींव है ये 2019 में ही रखी गई थी, 2019 से ही ये बन, बनना चालू हुआ। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है ये बैप्स हिंदू मंदिर जो है यूएई का, ये गल्फ रीजन में सबसे बड़ा हिंदू मंदिर है, ठीक है। सबसे बड़ा टेम्पल है, largest temple in Gulf region, जो खाड़ी देश हैं उनमें ये सबसे बड़ा मंदिर है, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में यल्लम्मा मेला किस राज्य में आयोजित किया गया? तो ये कर्नाटका के बेलगावी, वहां पे आयोजित किया गया था, ठीक है, बेलगावी।
तो दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारतीय नौसेना द्वारा मिलान 2024 नौसेना अभ्यास किस शहर में आयोजित किया गया? तो देखिए ये जो मिलान 2024 है इसमें लगभग 50 देशों ने भाग लिया था और ये विशाखापट्टनम में ये आयोजित किया गया था, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया विशाखापट्टनम। और ये कैसा एक्सरसाइज था? तो ये नेवल था, ठीक है, यानी कि नौसेना, ये भी याद रखिएगा। तो चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में चर्चे में रहे एलेक्सी नवाल्नी किस देश से थे? तो देखिए ये थे रशिया से, ये पुतिन के ऑपोजिशन में थे, यानी कि विपक्ष में थे, और ये जेल में बंद भी थे और संदिग्ध हालातों में इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। तो इसलिए ये न्यूज़ में रहे अच्छे खासे। तो ये रूस से बिलोंगिंग करते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में इसरो द्वारा लॉन्च किया गया मौसम विज्ञान उपग्रह का नाम क्या है? तो देखिए ये था इनसैट थ्री डी एस और इसका जो दूसरा नाम है इसे निकनेम दिया गया था नॉटी बॉय का, ठीक है, नॉटी बॉय। और अगर इस मिशंस के बारे में अगर हम बात करें तो देखिए ये G S L V fourteen rocket, G S L V F fourteen rocket से ये लॉन्च किया गया था और शनिवार, शनिवार के दिन यानी कि 19 फरवरी शाम में ये लॉन्च हुआ था, ठीक है, पीएम पाँच बज के पैंतीस पी एम पे, ठीक है। और ये कहाँ से लॉन्च हुआ था? तो ये सतीश धवन स्पेस सेंटर से ये लॉन्च किया गया था। और अगर बाकी ऑप्शन की बात करें तो जी सैट ये सब देखिए ये मिलिट्री सैटेलाइट्स हैं, जिसमें से जी सैट सेवन जो है इसे रुक्मिनी इसका नाम है, रुक्मिनी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अब हाल ही में एच थ्री रॉकेट किस देश ने लॉन्च किया? तो दोस्तों ये था जापान, इसने ये लॉन्च किया था एच थ्री रॉकेट। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एशियन इंडोर एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2024 पुरुष गोला फेंक में किसने स्वर्ण पदक हासिल किया? तो देखिए ये थे तजिंदर पाल सिंह तूर, इन्होंने पिछले साल भी ये कारनामा कर दिखाया था और इस साल भी। तो ये यहाँ पे राइट आंसर है, इन्हें ही गोल्ड मिला है यानी कि स्वर्ण पदक मिला है। कहाँ पे? एशियन इंडोर एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2024 में। भारत ने यहाँ पे कुल चार मेडल जीते हैं, जिसमें से तीन स्वर्ण हैं। पहले तो देखिए चार मेडल था, बट गुलवीर सिंह जो हैं ये 3000 मीटर रेस में ये डिस्क्वालीफाई हो गए थे, जिसके कारण फाइनल जो काउंट था तीन स्वर्ण मेडल का ही रह पाया, ठीक है, तीन स्वर्ण पदक का ही रह पाया यानी कि गोल्ड मेडल का। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने जी I D H launch किया। जी I D H का मतलब क्या है? देखिए ये है global initiative on digital health, और इसके बारे में जो है जी ट्वेंटी में भी बात की गई थी, जिसकी अध्यक्षता भारत कर रहा था इस बार, ठीक है। तो उसी का ये रिजल्ट है।
जो global initiative on digital health यहाँ पे लॉन्च किया गया। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, वर्ष 2025 के लिए मॉर्गन स्टैनली ने भारत की आर्थिक वृद्धि दर का क्या अनुमान लगाया है? तो देखिए इन्होंने अनुमान जो ये लगाया है 6.5% का, ठीक है। और वित्तीय वर्ष 2024 के लिए इनका जो पिछला अनुमान था वो था 6.9%, यानी कि 6.9%, ठीक है, 2024 के लिए। और 2025 के लिए 6.5%। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में आयोजित बर्लिनेल अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का कौन सा संस्करण था? तो ये था देखिए चौहत्तरवां। और ये जो बर्लिनेल है ये बर्लिन में आयोजित किया जाता है, यानी कि जर्मनी में, ठीक है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए, रायसीना डायलॉग 2024 के बारे में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है आने वाले एग्जाम्स के लिए, इसे स्टार मार्क कर लीजिएगा और पॉइंट टू पॉइंट हम इसके बारे में बात करेंगे। तो देखिए रायसीना डायलॉग 2024 भारत के किस शहर में आयोजित किया गया था? तो देखिए ये था दिल्ली में। तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले तो ये न्यू दिल्ली में आयोजित किया गया था। कब से कब तक? तो 21 फरवरी से लेके 23 फरवरी के बीच में, ठीक है। और इसमें मुख्य अतिथि कौन थे? तो चीफ गेस्ट जो थे वो थे ग्रीस के प्रधानमंत्री, ठीक है, ग्रीस के प्रधानमंत्री थे। और ग्रीस के प्रधानमंत्री कौन है? तो ये है कैरियाकोस मित्सोताकिस, ठीक है, ये ग्रीस के प्रधानमंत्री थे, ये चीफ गेस्ट थे। ये सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। और तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये हो गया कि थीम, जो थीम है रायसीना डायलॉग 2024 का, 2024 का यहाँ पे थीम क्या था? तो ये था देखिए चतुरंग। और यहाँ पे चतुरंग मतलब चार अंग हो गए, तो चार अंग यहाँ पे क्या क्या है? चतुरंग, कॉन्फ्लिक्ट, कॉन्टेस्ट, कोऑपरेशन और क्रिएट, ठीक है, ये हो गए। और अगर बात करें रायसीना डायलॉग 2024, ये जो है रायसीना डायलॉग, ये पर्टिकुलर जो इंडिया का है, ये कहाँ से ये आइडिया लिया गया है? तो ये देखिए शांग्रीला डायलॉग, शांग्रीला डायलॉग ये इससे प्रेरणा लेकर ली गई है ये, ठीक है। और ये कहाँ की है? तो शांग्रीला डायलॉग जो है ये सिंगापुर की है, ठीक है, ये याद रखिएगा। ऐसे डायलॉग जो हैं ये जर्मनी के पास भी है, जैसे जर्मनी का अपना खुद का है म्यूनिच सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस हो गया, और कनाडा का हैलीफैक्स इंटरनेशनल सिक्योरिटी फोरम हो गया, और कतर का दोहा फोरम हो गया, और रूस का वाल्दाई डिस्कशन क्लब हो गया। तो ठीक है, ऐसे ऐसे और भी हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखिए, भारत को घुड़सवारी में पहली बार ड्रेसेस कोटा दिलाने वाले कौन हैं? तो देखिए ये थे अनुष अग्रवाल।
ये पहली बार भारत ने ये कोटा हासिल की है घुड़सवारी में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। और बाकी अगर ऑप्शंस की बात करें तो देखिए मनप्रीत सिंह जो हैं ये हॉकी से जुड़े हुए हैं, ये हॉकी के खिलाड़ी हैं। और जी साथियां जो हैं ये टेबल टेनिस से जुड़े हुए हैं। और दिलीप तिर्के जो हैं ये हॉकी इंडिया के प्रेसिडेंट हैं, ठीक है, हॉकी इंडिया के प्रेसिडेंट हैं। तो चलिए अगले क्वेश्चन के बारे में देखते हैं। अमूल के सबसे बड़े डेयरी प्लांट बनास काशी संकुल का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो देखिए सबसे पहले तो ये बनास काशी संकुल जो है ये बनारस में स्थित है, ठीक है, वाराणसी। और इसका उद्घाटन किसके द्वारा हुआ था? तो ये नरेंद्र मोदी थे, ठीक है। इसमें सारे उद्घाटन यही कर रहे हैं लगभग, तो ये याद रखिएगा आप। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इंडिया रेटिंग्स ने वित्तीय वर्ष 2024 से 25 के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था की वृद्धि का क्या अनुमान लगाया? तो देखिए ये था 6.5 यानी कि 6.5% का ये अनुमान लगाया गया है। तो देखिए मॉर्गन स्टैनली जो अभी रिसेंट क्वेश्चन में था इसके पहले, उसने और इंडिया रेटिंग्स दोनों का यहाँ पे अनुमान देखिए सेम था, ये याद रखिएगा। और यहाँ पे अगर ऑप्शंस की तरफ चलें तो सात प्रतिशत का जो ये जो अनुमान लगा है फिस्कल ईयर 2024 के लिए, ये आरबीआई द्वारा लगाया गया था, ठीक है। और एनएसए यानी कि नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिसर, ये इसने अनुमान लगाया था फिस्कल 24 के लिए कितना, 7.3 का, ठीक है, ये याद रखिएगा। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन जो है 6.5% है, ये याद रखिएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पहली व्यावसायिक कंपनी जिसने चांद की सतह पर लैंड किया, तो यहाँ पे व्यावसायिक कंपनी यहाँ पे प्राइवेट कंपनी हो चुकी है, ठीक है, जो पहला प्राइवेट कंपनी है जिसने चांद पर लैंड किया है। तो दोस्तों ये था इंट्यूटिव मशीन्स, ये था यहाँ पे ऑप्शन, ये अमेरिका बेस्ड है, यूएसए की। तो अगर ऐसा भी पूछा जाए क्वेश्चन में कि किस देश के पहले व्यावसायिक कंपनी ने चांद की सतह पर लैंड किया, तो वो अमेरिका आ जाएगा, याद रखना। और बाकी ऑप्शंस की ओर चलें तो देखिए स्पेसएक्स जो है ये किसकी है, तो ये है एलॉन मस्क की। और ब्लू ओरिजिन जो है ये किसकी है, ये है जेफ बेजोस की, ठीक है। और अगर बात करें डायनामेटिक टेक्नोलॉजीज की तो ये बेंगलोर बेस्ड कंपनी है, बेंगलोर की। इसे हाल ही में एयरबस के द्वारा एक डील मिली है, जो एयरबस जो विमान है 220 उसके जो डोर हैं उनकी डील इनके साथ हुई है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसे वर्ष 2023 के ई वाई उद्यमी का पुरस्कार मिला है? तो ये थे वेलायन सुबैया, इन्हें ये अवार्ड मिला है। और ये जो है चेयरमैन हैं चोलामंडलम ग्रुप के, ठीक है। चोलामंडलम की बात करें तो ये इंश्योरेंस कंपनी है, इंश्योरेंस वगैरह, तो उसके चेयरमैन है, ठीक है। इन्हें ये पुरस्कार मिला है 2023 के लिए। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सुदर्शन सेतु का उद्घाटन किसने किया? तो देखिए सुदर्शन सेतु जो है ये पहली बात तो इंडिया का सबसे लॉन्गेस्ट केबल ब्रिज है, ठीक है, लॉन्गेस्ट केबल ब्रिज। यहाँ पे आप देख सकते होंगे कि ये सब केबल जो हैं ये इस कारण से ये लॉन्गेस्ट केबल ब्रिज है, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये। और ये कहाँ पे है? तो ये है गुजरात में, ठीक है, गुजरात में, गुजरात में गल्फ ऑफ कच्छ में। और ये सेतु जो है ये ब्रिज किसके बीच में है? तो ये ओखा और द्वारका बेत, बेत द्वारका, इन दोनों के बीच में है ये, ठीक है। और इसका उद्घाटन जो है ये नरेंद्र मोदी ने किया है। बाकी अगर इस बात करें इसके लंबाई के बारे में तो टोटल लेंथ जो है वो 4772 मीटर की है। और टोटल कॉस्ट जो है वो कितनी है, लागत जो है इसकी 978 करोड़ की, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इसके बारे में। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एंगर मैनेजमेंट किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो देखिए ये थे अजय बिसेरिया, इनके द्वारा लिखी गई है ये किताब, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत टेक्स 2024 का उद्घाटन किस भारतीय शहर में किया? नरेंद्र मोदी ने इसे न्यू दिल्ली में किया है और कहाँ पे किया है? तो भारत मंडपम में, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा ये सब क्वेश्चंस। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। फरवरी में किसने देश में 5 एम्स अस्पतालों का उद्घाटन किया? तो देखिए ये भी नरेंद्र मोदी ने ही किया है, इन्होंने ये उद्घाटन किया है। और 5 एम्स अस्पताल कहाँ कहाँ पर हैं? तो देखिए एक तो पंजाब में है, और पंजाब में कहाँ पे? तो भटिंडा, ठीक है, पंजाब के भटिंडा में। और दूसरा वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल कल्याणी में, ठीक है, कल्याणी।
और तीसरा कहाँ पे है? तो यूपी में। यूपी में कहाँ पे? तो रायबरेली, ठीक है, रायबरेली। और चौथा, चौथा है आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश में कहाँ पे? तो ये है मंगलगिरी। और जो पांचवा है वो गुजरात के राजकोट में, ठीक है। और ये जो चार एम्स अस्पताल है ये वर्चुअली लॉन्च किए गए हैं, ये याद रखिएगा, क्योंकि वहाँ पे उस समय वो मौजूद नहीं थे। और ये पांचों के पांचों एक साथ लॉन्च हुए, ठीक है। और किसने किया है? तो नरेंद्र मोदी ने। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पाकिस्तान के प्रांत की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन बनी? तो देखिए ये मरियम नवाज जो हैं ये यही बनी है पाक प्रोविंस की सीमा। और कहाँ की? तो ईस्टर्न पंजाब, ठीक है, ईस्टर्न पंजाब का ये प्रोविंस है, ईस्टर्न पंजाब, वहाँ की ये पहली सीएम बनी है। पूरे पाकिस्तान में अगर कोई भी पहली मुख्यमंत्री जो है यही बनी है अभी। और ये कौन है? तो ये former prime minister Nawaz Sharif जो हैं उनकी बेटी है, ठीक है, नवाज शरीफ की डॉटर है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विश्व हिंदू परिषद का नया अध्यक्ष कौन बना? तो देखिए ये थे आलोक कुमार, ये नए अध्यक्ष बने हैं। और अगर बात करें इनके मोटो की विश्व हिंदू परिषद की, तो ये है धर्मो रक्षति रक्षिता। और बाकी ऑप्शन देखिए, M S Golwalkar, S S Apte और स्वामी चिन्मयानंद, इन्हें फाउंडर के रूप में जाना जाता है। और ये फार राइट ग्रुप है, ठीक है, फार राइट ग्रुप है, जो इनकी आइडियोलॉजी है वो फार राइट है, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 26 फरवरी 2024 को कौन सा देश नाटो का बत्तीसवां सदस्य बना? तो देखिए स्वीडन जो है ये बत्तीसवां देश बना है नाटो में ज्वाइन करने के लिए 26 फरवरी को, ठीक है, 26 फरवरी 2024। और फिनलैंड जो था ये इकतीसवां सदस्य था, ठीक, ठीक है। और ये कब ज्वाइन हुआ था? तो ये 4 अप्रैल 2023 को। और यूक्रेन तो खैर सदस्य है भी नहीं। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जर्मनी ने नेट जीरो कार्बन उत्सर्जन का लक्ष्य कितने वर्ष तक रखा है? तो रिसेंटली ये न्यूज़ में थी, तो ये 2045 तक इन्होंने लक्ष्य रखा है कि इनका नेट जीरो कार्बन एमिशन हो, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन बीबीसी के नए चेयरमैन कौन बने? तो ये थे डॉक्टर समीर शाह, यही नए चेयरमैन बने हैं, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ओला के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्लेटफॉर्म का क्या नाम है? तो देखिए जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, कृत्रिम, जो कृत्रिम है यही ओला का ये जो एआई प्लेटफॉर्म है, और ये भारत का पहला एआई यूनिकॉर्न भी बन चुका है, क्योंकि 50 मिलियन डॉलर जो है इसे फंडिंग मिल चुकी है। 50 मिलियन डॉलर की फंडिंग मिल चुकी है इवन बिफोर पब्लिक लॉन्च, यानी कि अभी पब्लिकली लॉन्च भी नहीं हुई है और इसे 50 मिलियन डॉलर की फंडिंग मिल चुकी है, जिसके कारण ये एआई यूनिकॉर्न बन चुकी है, ठीक है, भारत की। और ये पहली तो काफ़ी ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। और ओला के सीईओ कौन है? तो इसके जो सीईओ हैं वो हैं भाविश अग्रवाल, ठीक है, भाविश अग्रवाल, ये याद रखिएगा आप। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। पर्पल फेस्ट का उद्घाटन अमृत उद्यान राष्ट्रपति भवन में किसने किया? तो देखिए अमृत उद्यान राष्ट्रपति भवन, तो ये द्रौपदी मुर्मू ने यहाँ पे किया था। और ये जो एक दिवसीय थी, यानी कि ये जो फेस्ट थी एक दिन की थी, और ये दिव्यांगजनों के साथ में मनाई गई, ठीक है, दिव्यांगजन। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन गगनयान मिशन पर जाने वाले अंतरिक्ष यात्री नहीं है? तो देखिए यहाँ पे चार नामों का अनाउंसमेंट हुआ था। एक तो बालकृष्ण नायर यानी प्रशांत बालकृष्ण नायर तो थे उसमें, अजीत कृष्णन थे और अंगद कश्यप भी थे, और इसी के साथ में चौथे कौन थे? तो चौथे थे शुभांशु शुक्ला, शुभांशु शुक्ला, ठीक है, ये चार यहाँ पे सेलेक्ट हुए थे। तो ये ऑप्शन जो है ये एलिमिनेट हो जाएगा, तो यानी कि ये आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे समीर सक्सेना, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ आज के सेशन को हम यहाँ पर एंड करते हैं। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इस सेशन को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ऐसे वीडियोस हम हमेशा लाते रहेंगे। वैसे इस सेशन की pdf files जो है आपको हमारे telegram channel पर मिल जाएगी, तो हमारे telegram channel को ज्वाइन करना ना भूलें। अब चलिए आपसे अगले वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।